Hello everyone, I am Rinki and welcome on my channel क्या कोई ऐसी चीज हो सकती है जिससे गंजे सर पर भी बाल उग जाएं तो guys कोई भी rocket science नहीं है इसके पीछे और इसका simple से answer है yes इन तीन चीजों से बने ये जो remedy है न ये amazing result देती है आपको ये तीनों चीज अगर आप 30-40 दिन तक लगातार लगाते हैं और week में दो बार यूज करते हैं तो guys गंजे सिर पर बाल तो छोड़िये बालों के growth तो आपकी दुगनी speed से बढ़ जाएगे अब आपको चाहिए कि हमने तो बहुत सारे hair care products यूज करें और साथ ही साथ oil भी यूज करें पर किसी ने भी work नहीं किया तो अभी तक नहीं किया होगा पर जो ये remedy आप यूज करोगे 30-40 दिन बाद आप खुद फोटो सेंड करना मेरे को और बताना कि कैसे छोटे छोटे बाल आपके उगने स्टार्ट हो गए और गाइस यह देखें यहां पर यह देखें मेरे जो साइड के जो फ्रेंट लाइन है यहां पर बहुत कम थे यह देगे गाइस यह लगातार इसको यूज करने का नतीजा है ऐसे नहीं है कि एक दम आपको रिज हो जाएगी और साथ ही साथ यह रेमडी इतने अच्छे से वर्क करेगी कि अगर आपकी हेर ग्रोथ रुग गई है तो वह भी भोती अच्छे से होएगी और इसके साथ गाइस थोड़ अस अपनी नींद पर ध्यान देजिए कम से कम 8 गंटों की नींद अच्छी नींद ली अच्छी लगे वीडियो तो लाइक कीजिए और अगर अच्छी लगे वीडियो तो लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और साथ इसाथ कमेंट्स में मुझे जरूर बताइए कि रिजल्ट आपको कितना वेजिंग मिलें क्योंकि मेरे को इस पर सोब परतीशत विश्वास है अब गाईज अपना मैजिकल वोटर तैयार करने के लिए यहाँ पर हमें मैथी दाना चाहिए आप इसको 6-7 चमच भिगो कर रखेंगे अगर आप इसको भिगो कर नहीं रख सकते तो आप इसको उबाल कर भी यूज कर सकते हैं हमारे केमिकल ट्रीटमेंट की वज़े से बेकार हो जाते हैं यह उनको रिपेर करने में भोती ज्यादा हेल्प करता है अब उसके बाद यह पानी आप अगली सूबा अलग करेंगे इसमें डालेंगे एक चमच कैस्टर ओल कैस्टर ओल ओमेगा 6 और 9 से भरपूर होता है इसलिए हमारे बालों को रिपेर करता है प्रीमिचूर एजिंग की वज़े से जो बाल वाइट हो जाते हैं उनको भी भोती जल्दी हटाता है और ग्रोथ में तो गाईज कमाल करता है अगर आप कैस्टर ओल और कोकोनट ओल को मिला के लगाते हैं तो बैस्ट हेर ग्रोथ होती है उसके बाद आपको गाईज क्या एड़ करना इसके अंदर कोकोनट ओल क्योंकि जब भी हम कैस्टर लगाते हैं तो उसको खाली हम अपने सर पर नहीं लगाना चाहिए कुछ न कुछ उसमेट जरूर करना चाहिए और इस वोटर की जान जो है वो यह है गाईज एक तो कैस्टर और मैथी दाना और यह गाईज यह तीनो ही चीजे बैस्ट रिजल्ट देंगी क्योंकि कोकनोट ओल हमारे बालों की चमक को बरकरार रखता है और जब आप यह तीनों चीजों का मिक्स्टर लगाते हैं ना गाई स्टोर करके रख सकते हैं 10-12 दिन के लिए पर इस से ज़्यादा स्टोर करके मत रखेंगे नहीं तो यह मैजिकल वोटर खराब हो जाता है यूज करने से पहले आपको इसको अच्छे से शेक करना है उसके बाद बालों के पार्टिशन करकर इसको अपलाई करना है और बाल नहीं आते हैं उनको गाने में हेल्फ कर सके और इसके साथ बालों की लंबाई भी बढ़ेगी गाइस 30-40 दिन का यह चैलेंज लेकर अपने आपको देखिए और उसके बाद मेरे को फोटो भी सेंड कीजिगा यह इतना अच्छा वोटर है और हलके हाथों से मसाज कीज और बीक में दो बार तो कम से कम लगाई है और इसको कम से कम गाई एक से दो घंटे तो अपने सर पर रहने दीजिए ताकि अपना मैजिक दिखा सके जितना भी यह हमने ओईल बनाया या फिर आप वोटर भी कह सकते हैं इसको यह डीपली जड़ों में जाकर जब हमारे जितनी भी हम घर पे में छिए करते हैं थे तो गाई उसका रिजल्ट ना के बराबर हो जाते हैं किसी भी दुकान से जाकर आप तो कम से कम से कम केमिकल पीूपो यूज करने और इस एक करिया तो करेंगे कैज touchscreen डाल कर उससे बालो को बोश कीज़िए वैसि इतने अच्छे से बालों सफ़ार करते तै यह Japanese और है बेक्षाइन आगये ये भी द्लिभे चैनल को सक्षराइब क्यों Remove